नमस्कार साथियों, मैं प्रशांत फिजिक्स वाला teaching wallah से बोल रहा हूँ। आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ। साथियों, आप सभी लोग जैसा जानते हैं कि National Education Society for Tribal Students, Hindi में इसको बोलते हैं राष्ट्रीय आदिवासी छात्र शिक्षा समिति, जिसको हम एकलव्य मॉडल के स्कूल के नाम से जानते हैं। आप सभी लोगों ने एकलव्य का फॉर्म भी भरा होगा पहले। तो साथियों, एकलव्य मॉडल के फॉर्म में जो है टीचिंग और नॉन टीचिंग के जो पोस्ट है उनसे रिलेटेड जो नियमावली आई है, ये गवर्नमेंट का जो है एक बॉडी है, एक ऑटोनॉमस बॉडी है, मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स इसको देखता है। और टीचर्स और नॉन टीचर्स के जो पोस्ट है, किस तरह से उसके भर्ती प्रक्रिया होगी आने वाले समय में, ये नियमावली मैं आपको एक बार पढ़ के बता देता हूँ, ताकि कौन-कौन फॉर्म भर सकता है मैं आपको ये भी बताऊँगा। और बेसिकली ये कौन से क्लास के लिए होता है, क्या प्राइमरी के लिए होता है या अपर प्राइमरी के लिए होता है या टीजीटी पीजीटी के लिए होता है, ये सारी जानकारी मैं आप लोगों को एक बार डिटेल में बता देता हूँ। और आप लोगों को ये भी बताऊंगा कि किस तरह से क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है और कौन-कौन लोग एकलव्य मॉडल के स्कूल में फॉर्म भर सकते हैं। तो साथियों, यहाँ पे देखेंगे, ये एक नोटिफिकेशन है। नोटिफिकेशन में आप पूरा एड्रेस भी देख सकते हैं। जनजातीय कार्य मंत्रालय के अंतर्गत आता है, ट्राइबल अफेयर्स मिनिस्टर के अंतर्गत आता है। और इसमें जो है नोटिफिकेशन के अंदर जो महत्वपूर्ण बात है, इसमें लिखा हुआ है कि National Education Society for Tribal Students, जिसको हम नेस्ट्स के नाम से जानते हैं, और इसमें जो है governing body of NEST hereby make the following rules and regulation. जो इस नेस्ट या जो इस ट्राइबल अफेयर मिनिस्ट्री का जो ये एक ऑटोनॉमस बॉडी है, इसमें जो है क्या इसकी गवर्निंग बॉडी ने क्या नियमावली के अंदर परिवर्तन किया है। आप देख सकते हैं कि regulating of method recruitment in respect following teaching and non teaching post, मतलब जो रूल्स हैं यहाँ पे क्या रूल्स और रेगुलेशन होने वाले हैं, बोर्ड ने इसके अंदर क्या बदलाव किया है, आपको यहाँ पे पता चलेगा। सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बता देता हूँ कि इसके अंदर पोस्ट कौन-कौन सी हैं। आ, पहले पोस्ट देख लेंगे आप लोग, थोड़ा आइडिया लगेगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे प्रिंसिपल है, vice principal, post graduate teacher है जिसको हम पीजीटी बोलते हैं, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर जिसको हम टीजीटी के नाम से जानते हैं, आर्ट टीचर है, म्यूजिक टीचर है, फिजिकल एजुकेशन टीचर है, लाइब्रेरियन है, काउंसलर है। यहाँ तक अगर आप लोग देख सकते हैं तो आप देख सकते हैं कि आ, कुछ ऊपर से लेकर के आ, आप अगर समझ पा रहे हैं यहाँ तक तो टोटल जो है करीब करीब नौ पोस्ट ऐसी हैं ऊपर से जो स्कूल के लिए लोग फॉर्म भरते हैं या स्कूल के टीचिंग के से सं, सं, के संदर्भ में जो पोस्ट आती हैं वो आप भर सकते हैं। बहुत सारे लोग फिजिकल एजुकेशन के टीचर बनते हैं, कुछ लोग काउंसलर बनते हैं, पीआरटी टीजीटी टीचर हैं, पीजीटी टीचर हैं। और यहाँ पे मैं आपको पहला क्वेश्चन का आंसर दे दूं कि इसमें पीआरटी टीचर नहीं होती है, छठी क्लास से लेकर बारहवीं क्लास तक के स्कूल होते हैं जिसमें आप फॉर्म भरते हैं। इसके बाद आगे आएंगे तो स्टाफ नर्स हैं, हाउस वार्डन है, अकाउंटेंट हैं, जूनियर सेक्रेटेरिएट है, असिस्टेंट है, कैटरिंग असिस्टेंट है, ड्राइवर है, इलेक्ट्रीशियन है, लैब असिस्टेंट है, गार्डनर है, कुक है, मेस हेल्पर हैं, को वर्कर हैं, स्वीपर हैं, ये सारी चीज़ें हैं। अब इसके अंदर जो है आप देखेंगे थोड़ा सा क्या नियमावली है, मैं उसके बारे में एक बार आपको पढ़ के बता देता हूँ कि शॉर्ट टाइटल एंड कमेंसमेंट है। ये रूल्स जो है Eklavya Model Residential School के लिए दो हज़ार तेईस से जो है ये लागू होंगे, पहली बात। दूसरी, they shall come into force on the date of their notification. और अब जब अगला नोटिफिकेशन आएगा तब से जो है ये नियमावली लागू हो जाएगी। इसमें जो है क्या नियमावली है, मैं आपको खास करके जो है जो टीचिंग के लिए है, जो टीजीटी और पीजीटी टीचर के लिए है या काउंसलर के लिए है या music teacher, physical education teacher के लिए, मैं जल्दी से जो है उसी पॉइंट पे मैं आ जाता हूं ताकि आपको ये चीज़ें क्लियर हो सके। और आप देखेंगे ये जो है नेक्स्ट जो है गवर्निंग बॉडी होती है और ऑल अपॉइंटमेंट इन EMRS जो Eklavya Model Residential School है, इसमें जो सभी प्रकार के रिक्रूटमेंट होते हैं, आ, ये रिक्रूटमेंट जो है आप देखेंगे कि shall be made by only the accordance with the provision of the these rule. अब जो भी इसके अंदर भर्ती होगी इस रूल के आधार पे ही भर्ती प्रक्रिया होगी। यहाँ पे देखेंगे number of post and classification and pay scale क्या है, मतलब सैलरी क्या होती है, क्या क्लासिफिकेशन है नौकरियों का। तो आप देख सकते हैं these number of post their classification in the scales pay attached there into shall be, एक कॉलम अगले कॉलम में जो है इसका जो पे स्केल है, सैलरी का स्टेटस है, वो भी हम आपको शेयर कर देते हैं। इसके बाद जो है एज लिमिट यहाँ पे जो है अगले पैराग्राफ में है, अपर एज लिमिट क्या होनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा कितना एज लिमिट होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें जो है हम फीमेल्स के लिए क्या क्राइटेरिया है, प्रोबेशन पीरियड या प्रोबेशन अधिकारियों के लिए क्या क्राइटेरिया है, जो ऑलरेडी एम्प्लॉई हैं एकलव्य मॉडल के स्कूल में उनके लिए क्या क्राइटेरिया है, ये सब कुछ दिया हुआ। और डिस्क्वालिफिकेशन भी दिया है, कौन से लोग डिस्क्वालिफाइड माने जाएंगे, तो यहाँ पे आप देख सकते हो who has entered into the accordance with the marriage with a person having a spouse living और having spouse living has entered into the जो है contracted marriage with any person shall be eligible for the appointment to said post and provided that next may if satisfied that such marriage is permissible under the personal law and applicable to such person and other party the marriage and the are other grounds for doing so exempt any person from the operation of the rules. यहाँ पे जो है साथियों, अब मैं आपको जल्दी से वो सारी चीज़ें एक बार बता देना चाहता हूँ। ये तो एक जनरल इन्फॉर्मेशन थी। अब मैं यहाँ पे आता हूँ recruitment for the post of principal. Principal के लिए क्या यहाँ पे क्राइटेरिया है, तो आप लोग देख सकते हैं। प्रिंसिपल के लिए जो है यहाँ पे मान लीजिए टोटल 740 वैकेंसी है और ग्रुप ए की पोस्ट है 12 जो है यहाँ पे इसमें जो है लेवल है पे, इसका पे मैट्रिक्स जो है अठहत्तर हज़ार आठ सौ से दो लाख नौ हज़ार दो सौ रुपये जो है ये आप देख सकते हैं। और इसके अंदर जो है आप एज लिमिट की अगर आप बात करें तो 55 साल 55 ईयर्स फॉर EMRS एम्प्लॉयज़, जो ऑलरेडी Eklavya Model Residential School के एम्प्लॉई हैं उनको जो है 55 ईयर्स के साथ साथ उनको रिलैक्सेशन भी मिलने वाला है। एस सी, एस टी या ओबीसी अदर कैटेगरी के लिए गवर्नमेंट के जो नॉर्म्स हैं वो अप्लीकेबल रहेंगे। आगे आते हैं education for other qualification required for the direct roles. आप देखेंगे जो है मास्टर डिग्री होना चाहिए, बीएड डिग्री होनी चाहिए, एक्सपीरियंस होना चाहिए, जो 12 साल का जिसके पास कंबाइंड एक्सपीरियंस हो, vice principal, TGT, PGT with the minimum 4 years of the PGT and above के लिए ये लोग प्रिंसिपल के लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं। अब हम आते हैं यहाँ पे थोड़ा सा प्रिंसिपल के बाद वाले में आते हैं। जल्दी से आपको मैं खास करके जो है टीजीटी और पीजीटी का बताना चाहता हूँ। तो आपको यहाँ पे एक रिक्रूटमेंट है वाइस प्रिंसिपल के लिए, एक बार वाइस प्रिंसिपल का भी बता देते हैं। वाइस प्रिंसिपल के लिए जो है यहाँ पे टोटल 740 पोस्ट है, है यहाँ पे ऑलरेडी इतनी वैकेंसीज मतलब इतने स्कूल्स हैं और ग्रुप ए के अंदर आती है। और यहाँ पे जो पे स्केल है छप्पन हज़ार एक सौ से एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये ये हो गया। इसके बाद पीरियड ऑफ द प्रोबेशन कम से कम दो साल का प्रोबेशन पीरियड होगा। और इसमें जो है method of recruitment, whether the direct recruitment या और बाई प्रमोशन और by deputation, absorption sense, percentage of the vacancies to be filled by various method. यहाँ पे जो है पचास परसेंट प्रमोशन है सीनियरिटी कम फिटनेस के बेसिस पे होगा, पचास percent limited departmental competitive examination होंगे। अब मैं नीचे आ जाता हूँ थोड़ा सा, यहाँ पे जो है अगले पॉइंट पे जो खास करके टीचर्स के लिए है, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए जो है यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए जैसे मान लीजिए आप देख सकते हैं हिंदी है, इंग्लिश है या रीजनल लैंग्वेज है, अगर कोई एप्लीकेबल है, physics, chemistry, mathematics, economics, biology, history, geography, जो है बारह सब्जेक्ट जो है पीजीटी के अंदर आता है। कंप्यूटर साइंस भी है, सेपरेट पीआरएस आर प्रिपेयर्ड। तो यहाँ पे जो है आप देखेंगे ये क्या है, ग्रुप बी के अंतर्गत आता है। अगर आप पीजीटी टीचर बन रहे हैं तो ग्रुप बी में आएगा। और सैलरी जो है सैंतालीस हज़ार छः सौ से एक लाख इक्यावन हज़ार एक सौ, मतलब डेढ़ लाख तक जो है जाती, मतलब एक तरह से पचास हज़ार से डेढ़ लाख के बीच में सैलरी यहाँ पे पीजीटी लेवल को मिलती है। चालीस साल से ज़्यादा जो है एज लिमिट नहीं होनी चाहिए। और up to fifty five years for EMRS, जो ऑलरेडी EMRS के जो टी, टीचर्स है, स्टाफ है, उनके लिए रिलैक्सेशन है 55 ईयर्स तक जो है वो फॉर्म भर सकते हैं। इसके बाद S C, S T, O B C के लिए वैसे ही एज इट इज़ गवर्नमेंट के नॉर्म रहेंगे। और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के अंदर आप देख सकते हैं शैक्षणिक योग्यता जो है पीजीटी इंग्लिश के लिए मास्टर डिग्री होना चाहिए इंग्लिश में, इसी तरह से हिंदी का हिंदी में मास्टर्स होना चाहिए, फिजिक्स के लिए फिजिक्स में masters, chemistry, mathematics, botany, history, ये सब में मास्टर्स या पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। कॉमर्स वालों के लिए जो है commerce with accounting, cost accounting, financial accounting as major subject of study, holders of the degree M Com होना चाहिए। और पीजीटी इकोनॉमिक्स के लिए पीजीटी होना चाहिए इकोनॉमिक्स में, और रीजनल लैंग्वेज के लिए मतलब उन लैंग्वेजेस में जो है पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए। इसके साथ साथ आप देख सकते हैं कैंडिडेट्स पासिंग मास्टर डिग्री जो है इसका बीएड डिग्री होना चाहिए, और अगर चार साल वाला बीएड डिग्री है या अगर चार साल इसमें लिखा हुआ है, मेंशन भी किया होगा कि अब नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आ गई है तो चार साल का बीएड अब लिख रहे हैं। In case of integrated four year degree course BEd is not required. तो यहाँ पे जो है बीएड का होना जो है ये ज़रूरी है, मतलब यहाँ पे ये मेंशन कर दिया गया है कि in case of integrated four year degree का कोर्स है, अब बी ये भी लिखा है कि BEd is not required, BEd नहीं भी रिक्वायर्ड है अगर ये नहीं है आपका चार साल का। तो दूसरा जो है आगे आते हैं, पीरियड ऑफ प्रोबेशन जो है दो साल तक का होता है। और अगर हम कॉमर्स की बात करें एंड पीजीटी इकोनॉमिक्स की बात करें तो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट की बात कर रहे हैं। PGT Hindi, English, regional language 50% by promotion and 50% by direct recruitment है। और यहाँ पे 25% promotion and 75% by direct recruitment है। मेथड ऑफ द रिक्रूटमेंट यहाँ पे जो लिखा हुआ है कि ये जो रिक्रूटमेंट है इसका प्रोसेस क्या होगा उन लोगों के लिए जो डेपुटेशन पे है, जो ऑलरेडी यहाँ पे EMRS के ऑलरेडी एम्प्लॉई हैं, ऑलरेडी वहाँ पे काम कर रहे हैं, उनसे रिलेटेड ये बातें कह रहा है कि क्या रिक्रूटमेंट का प्रोसेस होना चाहिए। तो ये जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं हंड्रेड परसेंट जो है कॉमर्स और इकोनॉमिक्स के लिए डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है। बाकी हिंदी, इंग्लिश या अदर लैंग्वेजेस के लिए पचास परसेंट डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है और पचास परसेंट जो है यहाँ पे आ, इनको जो है रिक्रूटमेंट के लिए जो है पचास परसेंट प्रोबेशन पे रखा जाएगा। इसके बाद थोड़ा सा और आगे आते हैं, प्रमोशन जो है आप देख सकते हैं in case of recruitment by the promotion deputation है absorption grade from the promotion deputation. जो लोग प्रमोशन वाले हैं, डेपुटेशन वाले हैं, उसमें जो है आप देख सकते हैं आ, कि वो ऑलरेडी टीजीटी टीचर है, इन सर्विस टीचर है, तो अगर उनके पास जो है TGT in EMRS with master degree अगर उनके पास ऑलरेडी है तो उनको जो है प्रमोट कर दिया जाएगा। अब थोड़ा सा और आगे आते हैं, यहाँ पे टीजीटी के बाद जो है आपको पीजीटी के बाद जो है, माफ़ कीजिएगा, टीजीटी के बारे में एक बार मैं आपको यहाँ पे समझा देता हूँ। टीजीटी का क्या रूल है, नियमावली है, जो ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर है। आ, इसके पहले मैं आपको पीजीटी कंप्यूटर साइंस का भी एक बार बता देता हूँ। कंप्यूटर साइंस में जो है पोस्ट ग्रेजुएट होना चाहिए। कंप्यूटर साइंस में एमसीए जिसको बोलते हैं, टोटल पोस्ट यहाँ पे भी 740 है। और यहाँ पे जो है ग्रुप बी की नौकरी है, सैंतालीस हज़ार छः सौ से एक लाख इक्यावन हज़ार सौ रुपये जो है सैलरी है। और 40 साल से ज़्यादा एज नहीं होनी चाहिए, लेकिन EMRS के लिए 55 ईयर्स की एज हो सकती है जो ऑलरेडी एम्प्लॉई है वहाँ पे EMRS के। और यहाँ पे थोड़ा और आगे आते हैं तो यहाँ पे जो कंप्यूटर साइंस वाले जो लोग देख रहे हैं, अगर आप एमएससी इन कंप्यूटर साइंस है, IT है, एमसीए है रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, और एमटेक है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग में आपने किया है, एमई किया है, मास्टर ऑफ इंजीनियरिंग किया हुआ है, माफ़ कीजिएगा मास्टर ऑफ इंजीनियरिंग या एम टेक है या IT किया है, आप लोग जो है तो अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे जो है कोई बीएड की डिग्री नहीं चाहिए होगी, आप सीधे जो है यहाँ पे 100% बाई डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, सीधे जो है डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के लिए आप जा सकते हैं। अब थोड़ा सा और आगे आते हैं, यहाँ पे अगला पॉइंट जो है इसके अंदर देखते हैं ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर। जी हाँ, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर में थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है इसके अंदर, क्योंकि वैकेंसीज इसकी सबसे ज़्यादा होती हैं और सबसे ज़्यादा लोग इसके फॉर्म भी भरते हैं। तो आप देखेंगे नेम ऑफ द पोस्ट अगर है तो इसको हम टीजीटी के नाम से जानते हैं। इसमें हिंदी है, इंग्लिश है, रीजनल लैंग्वेज है, सब्जेक्ट मैथमेटिक्स है, साइंस और सोशल साइंस है। अब यहाँ पे जो है टोटल जो है बारह जगहों पे चाहिए होगा, बारह पर स्कूल है, मतलब बारह जो है भर्तियाँ होती हैं बारह सब्जेक्ट के हिसाब से, जिस जो 8,880 जो है टोटल वैकेंसी होती है, मतलब इतनी जगह पे जो है टीचर्स बनते हैं लोग। ये ज़रूरी नहीं कि इतनी वैकेंसी निकली हुई है, यह ऑलरेडी वैकेंसी का ब्यौरा दे रहा है कि इतनी सीट्स हैं। और ग्रुप बी जो है कि नौकरी है, लेवल सेवन में ये मेंशन्ड है, सैलरी जो है यहाँ पे चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर के एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये सैलरी है। और यहाँ पे पैंतीस साल तक की एज है, थर्टी फाइव ईयर्स की एज है। अगर आप एम्प्लॉई हैं EMRS में, फॉर EMRS एम्प्लॉयज़, तो 55 ईयर्स तक जो है आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। S C S T O B C के नॉर्म्स जो है गवर्नमेंट के नॉर्म्स चलेंगे। और एसेंशियल क्वालिफिकेशन जो है जानना जरूरी है आप लोगों के लिए कि आप लोगों के लिए आप यहाँ देख सकते हैं कि फोर इयर्स इंटीग्रेटेड कोर्स जो है बीएड का होना चाहिए एनसीईआरटी या एनसीटीई की रिकॉग्नाइज्ड संस्थान के द्वारा, या बैचलर ऑफ ऑनर्स मतलब बीए, बीएससी या ग्रेजुएट होना चाहिए। और आपका जो है कम से कम दो साल तक वो पर्टिकुलर सब्जेक्ट पढ़ा हुआ होना चाहिए। मान लीजिए आप हिस्ट्री में जा रहे हैं, मैथमेटिक्स में जा रहे हैं, आप जूलॉजी में, बॉटनी के लिए या आप एसएसटी के लिए फिल करें, तो कोई भी पर्टिकुलर जो सब्जेक्ट है कम से कम दो साल तक ग्रेजुएशन में पढ़ा हुआ होना चाहिए।
तीन साल वाले कोर्स में तीन साल का ग्रेजुएशन होता है, उसमें दो साल तक वो सब्जेक्ट होना चाहिए। या bachelor degree from a recognised university in concern subject, the candidate should have studied the requisite subject three years of degree. या आप जो है बैचलर डिग्री में तीनों साल तक, जैसे ऑनर्स के कोर्स वगैरह लोग करते हैं, कोई केमिस्ट्री करता है, कोई जूलॉजी, कोई हिंदी, तो उनका तीनों साल तक होता है, वो मान्य है। तो कम से कम दो साल या तीन साल तक का आपका पढ़ा हुआ होना चाहिए। इसके अलावा जो है आप देखेंगे टीजीटी हिंदी के लिए Hindi as a subject three years होना चाहिए। अगर आप इलेक्टिव लैंग्वेजेस की बात कर रहे हैं या टीजीटी इंग्लिश की बात करें तो थ्री इयर्स तक होना चाहिए आपके इंग्लिश। टीजीटी मैथ्स की बात कर रहे हैं, mathematics along with physics and any one of the following subject chemistry, electronic, computer science जो है आपका होना चाहिए। मतलब आप मान लीजिए फॉर एग्जांपल टीजीटी मैथ्स के लिए फॉर्म भरने जा रहे हैं तो आपका जो है बैचलर डिग्री मैथमेटिक्स में होना चाहिए, साथ साथ फिजिक्स में, केमिस्ट्री में या इलेक्ट्रॉनिक्स, कंप्यूटर साइंस या स्टैटिस्टिक्स में भी आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए। मतलब तीन साल तक तो मैथ्स पढ़ी होनी चाहिए, computer science, electronics, statistics, physics, chemistry जो है कम से कम दो साल तक आपका पढ़ा हुआ होना चाहिए। इस तरह से जो है कॉम्बिनेशन बनेगा। आगे जो है यहाँ पे आप देखेंगे in case of such universities which provide for only two subjects out of the six as mentioned above, तो जो फाइनल ईयर वाला जो ग्रेजुएशन में आपका जो डिग्री है स्टडीड मैथ्स एंड फिजिक्स होना चाहिए। तो फाइनल ईयर में जो है मान लीजिए आपका maths, physics, chemistry, electronic, computer science, statistics in the first and second year of the graduation. अगर आप मान लीजिए मैथमेटिक्स के साथ भरने जा रहे हैं और कम से कम आपका सेकेंड ईयर तक मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री यहाँ पे होना चाहिए। और यहाँ पे आगे आते हैं तो बीएससी डिग्री के लिए जो है electronics, computer science, chemistry, statistics कम से कम दो साल तक के होना चाहिए। टीजीटी साइंस के लिए बॉटनी, जूलॉजी एंड केमिस्ट्री की का कॉम्बिनेशन मैं आपको बता देता हूँ कि क्या होना चाहिए। जैसे मान लीजिए आप नाइन टेंथ में साइंस के टीचर बनने जा रहे हैं टीजीटी साइंस के, तो यहाँ पे candidate should have studied botany, zoology and chemistry during the three years of the study है इन ग्रेजुएशन। मतलब तीन सालों तक जूलॉजी, बॉटनी और केमिस्ट्री आपका पढ़ा होना चाहिए। और कुछ यूनिवर्सिटीज़ में मान लीजिए आपने नहीं पढ़ा हुआ है तीन साल तक, तो आपको क्या करना चाहिए कि ये सब्जेक्ट जो है सेकेंड ईयर तक जूलॉजी, बॉटनी, केमिस्ट्री आपके कम से कम होने चाहिए, मतलब दो साल तक आपके पढ़े हुए होने चाहिए। तो यहाँ पे जो है टीजीटी सोशल स्टडीज़ के लिए भी सेम वही चीज़ है कि ये सब्जेक्ट जो है कॉम्बिनेशन जो है history with geography, economics, political science, मतलब हिस्ट्री के साथ आपने ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स या पॉलिटिकल साइंस पढ़ी हो, या geography with history, economics, political science, geography के साथ हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स या पॉलिटिकल साइंस पढ़ा हो आपने, या आपने कोई दो subject history, geography, economics, political science which one must be इधर हिस्ट्री या ज्योग्राफी, तो ये आपने हिस्ट्री ज्योग्राफी से आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया हो, हिस्ट्री जो है ज्योग्राफी हिस्ट्री से किया हो, पॉलिटिकल साइंस से और ज्योग्राफी से किया हो, कम से कम दो सब्जेक्ट का एक कॉम्बिनेशन होना चाहिए। History geography as above should have been studies for all three years. कम से कम हिस्ट्री और ज्योग्राफी जो है आप अगर तीन साल तक पढ़े हैं, उसके साथ साथ आप इकोनॉमिक्स और पॉलिटिकल साइंस पढ़े हैं, ज्योग्राफी पढ़े हैं, इकोनॉमिक्स और पॉलिटिकल साइंस पढ़े हैं, तो आपको जो है हिस्ट्री और ज्योग्राफी में एसएसटी के लिए हो जाएगा। और यहाँ पे जो है आप देखते हैं ज्योग्राफी जो है सेम जो है studies history, economics, political science in any of the two years of the course. Candidate with the BA honours in economics और political science are not eligible for the TGT post for SST. यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, जिन लोगों ने बीए ऑनर्स किया हुआ है, किस में किया है, इकोनॉमिक्स में किया है, हिस्ट्री में किया है, यहाँ पे इकोनॉमिक्स में और पॉलिटिकल साइंस में किया है। अगर आपने इकोनॉमिक्स में बीए ऑनर्स किया है या पॉलिटिकल साइंस में बीए ऑनर्स किया है तो आप टीजीटी पोस्ट के लिए एसएसटी में नहीं एप्लीकेबल हैं। आगे आते हैं टीजीटी जो है past candidate teacher eligibility test CTET conducted by the CBSE accordance with the guidance of NCTE purpose. मतलब टीजीटी के लिए जो है सीटेट क्वालिफाइड होना चाहिए, बीए डिग्री होनी चाहिए और इंग्लिश और रीजनल लैंग्वेज में कॉम्पिटेंस होनी चाहिए। तो यहाँ पे जो है बीएड की degree are not applicable for four years integrated degree course as mentioned in sub class C, मतलब चार साल वाला जो है अभी एप्लीकेबल नहीं है। और ये सारी जानकारी हमने आपको टीजीटी लेवल तक की दे दी साथियों। इसके बाद जो है आर्ट टीचर का भी जो है यहाँ पे थर्टी फाइव ईयर्स है। आर्ट टीचर के लिए degree in fine arts craft organise कोई रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से हो, बीएड डिग्री हो आपके एजुकेशन में, या एक और है यहाँ पे म्यूजिक टीचर के लिए क्या क्राइटेरिया है, तो म्यूजिक टीचर के लिए वही थर्टी फाइव ईयर्स ओल्ड या EMRS की एम्प्लॉय है तो फिफ्टी फाइव ईयर्स ओल्ड और bachelor degree with music with recognised institute. इसके बाद जो है यहाँ पे आते हैं फिजिकल एजुकेशन का टीचर के लिए जो है इसकी सैलरी भी आप देख सकते हैं पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार, मतलब फिजिकल एजुकेशन के जो टीचर बनते हैं पैंतीस साल और फिफ्टी फाइव ईयर्स की जो एज अभी बताया वो है, और bachelor degree in physical education from a recognised institute. इसके बाद आगे आते हैं साथियों, आप देख सकते हैं recruitment for the librarian. Librarian के लिए जो है चौवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ की सैलरी है, पैंतीस साल और पचपन फिफ्टी फाइव ईयर्स है, और qualification degree in library science from a recognised institute और यूनिवर्सिटी। ये है आपका।
और एक जो है आपको मैं लास्ट वाला बता देता हूँ, और आप देख सकते हैं लास्ट जो है स्टाफ नर्स के लिए है, ठीक है। फिर ये आगे नॉन टीचिंग के लिए प्रारंभ हो जाता है साथियों। तो इस तरह से जो है आप सभी लोगों को मैंने टीजीटी लेवल का जो है यहाँ पे बताया। आप सभी लोग जो है इस नियमावली के साथ जा सकते हैं। इस नियमावली को हम दिए गए नीचे लिंक में जो है अटैच कर देंगे, या आप सभी लोग फिजिक्स वाला teaching wallah का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पे ये पूरा हम नोटिफिकेशन डाल देंगे क्या नियमावली चेंज हुई है। आप सभी लोग जो है केवीएस के लिए तैयारी करते हैं, डी ट्रिपल एस बी के लिए तैयारी करते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि सर डी ट्रिपल एस बी वाले पैटर्न पे एग्जाम होगा या केवीएस वाले, तो आप लोग केवीएस का syllabus हमारे साथ पढ़े हुए हैं या डी ट्रिपल एस बी की पढ़ाई कर रहे हैं हमारे साथ अगर, या नहीं भी कर रहे हैं, तो जो डी ट्रिपल एस बी के, के लिए आप टीजीटी और पीजीटी लेवल पे पढ़ते हैं, केवीएस में टीजीटी पीजीटी लेवल पे पढ़ते हैं, सेम उसी ट्रेंड पे जो है आप पढ़ाई करते रहें। और अगर आप हमारे साथ यहाँ पे जुड़ते हैं तो यहाँ पे भी हम आपको टीजीटी लेवल तक का पढ़ाएंगे सब्जेक्ट, उसमें जो है आपको पूरी प्रिपरेशन कराएंगे। और अगर आप स्वयं से खुद से पढ़ना चाहते हैं तो आप खुद से भी तैयारी शुरू कर सकते हैं। केवीएस जैसे होता है, जो डी ट्रिपल एस बी होता है उसी आधार पे होता है, और इसी आधार पे जो है आपका यहाँ पे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट भी होगा। और ये नियमावली साथियों हमने आज का पर्पस था कि आपको एक नियमावली से अवगत करा दें, Eklavya Model School के बारे में हमने आपको जानकारी दी। साथियों इस तरह से आपको जो है पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी चाहिए, डिटेल में और जानकारी चाहिए, हमारे साथ जुड़े रहिए। कमेंट सेक्शन में भी आप लिखिएगा अपनी जानकारी के लिए कोई भी बात, आप कोई अपने क्वेश्चन लिखेंगे हम वहाँ पे आपको रिप्लाई भी करते रहेंगे। हमारे पास पूरी डेडिकेटेड टीम है जो आप स्टूडेंट्स की सर्विस के लिए, सेवा के लिए हम सभी लोग तत्पर हैं। आपको हमेशा हम आपको रिप्लाई करते रहेंगे, आपकी समस्याओं का समाधान करते रहेंगे, जो भी क्वेरी है आपको हम जो है उसके आंसर को देते रहेंगे। तो जुड़े रहिए साथियों इसी साथ, इसी के साथ फिजिक्स वाला teaching wallah के साथ। Thank you.